Hello guys, welcome to another video guys. So मेरे भाई लोग, वीडियो का टाइटल और थंबनेल देखकर तो आप लोग बेखूबी से समझ ही चुके कि आज के ट्यूटोरियल कितने ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाले सारे एप्पल यूजर्स के लिए। जी हाँ दोस्तों, 24 घंटे पहले जो है iOS 17.5 का जो है बिगेस्ट अपडेट लॉन्च हो गया है और बहुत सारे लोग इसको इंस्टॉल भी कर दिया है। लेकिन खास करके जो लोग एप्पल अपडेट को लेकर बहुत ही चिंतित रहता है उन लोगों के लिए ये सबसे बड़ा सवाल खड़ा होता है कि क्या ये अपडेट हमको करना चाहिए कि नहीं। तो उन सारे सब्सक्राइबर्स के लिए हम जैसे यूट्यूबर्स बैठे हैं कि आप लोगों को ये अपडेट करना चाहिए कि नहीं। मैं आज डिटेल में आप लोगों को A to Z full process में ये अपडेट कैसे इंस्टॉल करते हैं, इंस्टॉल करने के बाद ये अपडेट का खासियत क्या है, क्या कुछ फीचर्स है, ये अपडेट आप लोगों को इंस्टॉल करना चाहिए कि नहीं, सारा कुछ डिटेल में गाइस आप लोगों को दिखाऊंगा। तो आप लोगों से हाथ जोड़ के एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक विदाउट स्किप किए एक सेकंड भी ना चुके आप लोग फुल देखे तो ही आप अच्छे से सीख पाओगे, समझ पाओगे और आगे चल के बेहतर से बेहतर जानकारी हासिल कर सकोगे। तो चलिए यार, वीडियो को बिना देर के फटाक से शुरू किया जाए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जीत, आप सभी का दोस्त, और आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत तहे से स्वागत करता हूं आपका और हमारा अपना चैनल JEET BHAI OFFICIAL पर। मेरे भाई साइड में मेरा एप्पल मोबाइल का स्क्रीन रिकॉर्ड आ चुका है, लेट्स गेट स्टार्टेड। मेरे भाई सबसे पहले आप लोग देख सकते हो ये है iOS 17.5 Apple INC dot, जिसका साइज है 971.6 MB और ये किसी किसी का 1 GB, किसी किसी का 1.5 GB, 2 GB, 2.5 GB पड़ता है अपने अपने iOS update की अकॉर्डिंग। ठीक है, आप अगर iOS 16 सीरीज का 15 सीरीज का यूज करते हो तो आपको 2-3 GB तक पड़ सकते हैं। मैं iOS 17.4.1 को यूज कर रहा हूं, इसलिए मुझे ये iOS 17.5 सिर्फ और सिर्फ 971.6 MB पड़ा है। ठीक है, यहाँ पर देखो अपडेट में साफ साफ लिखा है this update introduce a new bright radiance wallpaper for the lock screen, Apple news enhancements and other features, bug fix and security update for your iPhone. जी हाँ दोस्तों, ये कह रहा है कि ये अपडेट में आप लोगों को बहुत सारा फीचर्स देखने को मिलेगा, जहां पर भाई वॉलपेपर के लिए है, लॉक स्क्रीन के लिए है, जहां पर वॉलपेपर का फीचर्स मौजूद है, एप्पल न्यूज के लिए एनहांसमेंट्स कुछ फीचर्स के लिए एंड अदर्स बहुत सारे फीचर्स है, बग फिक्स किया है, सिक्योरिटी का बिगेस्ट अपडेट यहाँ पर दिया है। Some features may not be available in all regions, यानी कुछ फीचर्स जो है ऐसा किया है जो ऑल रीजन्स के लिए अवेलेबल नहीं है, यानी सब कंट्री के लिए अवेलेबल नहीं है। वो भी मैं आगे आप लोगों को चल के बता दूंगा। और on all Apple device for information on the security content for Apple software update please visit the website. ये लोग कह रहे हैं कि आप लोग विजिट कर सकते हो और कुछ अगर जानकारी हासिल करना है तो सिंपली से इस वाले लिंक पे क्लिक करके आप लोग देख सकते हो Apple security release, about Apple security release, get the latest software update from Apple, कौन कौन से वर्जन है, कौन कौन से डिवाइस के लिए मौजूद है, सारा कुछ भाई आप लोग यहाँ से देख सकते हो। तो चलिए इसको सिंपली से अपडेट नाउ वाले बटन में क्लिक करके अपडेट कर देते हैं। और यहाँ पर पासकोड मांग रहे हैं, पासकोड भी मैंने दे दिया। उसके बाद ये अपडेट रिक्वेस्ट हो चुका है और 1-2 मिनट 3 मिनट करके ये जो है पूरी तरीके से अपडेट होना चालू हो गया है। तो चलिए अपडेट होने तक हम लोग थोड़ा सा वेट कर लेते हैं और मैं इस ट्यूटोरियल को थोड़ा सा स्किप कर देता हूँ, ठीक है, ताकि कोई देर ना हो जाए। तो मेरे भाई लोग फुल्ली तरीके से अपडेट जो हो चुका है और iOS 17.4.1 में इसका iOS वर्जन कितना था देखो, iOS 17.4.1 में ब्रैकेट में है 21E236, ठीक है, ये इसका iOS वर्जन है, जहां पर जो है iOS वर्जन जो है पूरी तरीके से चेंज हो चुका है 17.5 में, ठीक है। तो चलिए वो भी देख लेते हैं। ये मेरे भाई देख सकते हो करंट iOS वर्जन 17.5 में है Two one F seven nine. तो iOS 17.4.1 में भाई मॉडर्न फर्मवेयर है 2.51.04 और iOS 17.5 में ये चेंज हुआ कि नहीं ये भी हम लोग देख लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, मॉडर्न फर्मवेयर यहाँ पर चेंज हो गया पूरी तरीके से। iOS 17.5 में मॉडर्न फर्मवेयर है 2.60.02 और iOS 17.4.1 में स्टोरेज था मेरा कुल मिला के 72.1 GB मेरा फ्री था, यानी 55.9 GB of 128 GB usage, ठीक है। और iOS 17.5 में क्या कुछ है चलिए ये भी हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पर आया, यहाँ पर आने के बाद आईफोन स्टोरेज, तो ये ओ तेरी 59.47 GB of 128 GB usage, 68.53 GB और यहाँ पर है 72.1 GB। तो भाई ये बहुत ही गलत हुआ यार, 72 और कहाँ पर है 68, यानी साढ़े तीन जीबी से भी ज़्यादा यहाँ पर जो स्पेस जो है ज़्यादा ले लिया। पता नहीं यहाँ पर क्या इसका ग्लिच है, लेकिन भाई ये बहुत ही एक दुख वाली बात है क्योंकि एक सौ अट्ठाईस जीबी का मेमोरी है तो एक सौ अट्ठाईस जीबी में ये साढ़े तीन से चार जीबी तक ले लेता है, तो ढाई सौ जीबी, पाँच सौ जीबी, हज़ार जीबी, डेढ़ हज़ार जीबी का जो डिवाइस है उनमें कितना लेगा। तो ये भी माइनस पॉइंट है, लेकिन ये प्लस पॉइंट क्या है वो आगे चल के पता चलेगा। और iOS 17.4.1 का टोटल साइज था 11.17 जीबी और iOS 17.5 का टोटल साइज कितना है चलिए देख लेते हैं। 17.5 का है 11.29 जीबी, ठीक है। तो ये थोड़ा सा इंक्रीज है, तो ये तो स्टोरेज के मामले में होता रहता है, तो ठीक ठाक है। और iOS 17.4.1 में सिस्टम डाटा लिया है 1.07 जीबी और iOS 17.5 में सिस्टम डाटा कितना लिया है तो चलिए ये भी देख लेते हैं। अच्छा जी, टोटल साइज है 5.99 जीबी। अच्छा, तो यहीं पर इस सिस्टम डाटा में ही ये गड़बड़ कर दिया है। तो चलिए भाई भाई लोग स्टोरेज के बारे में तो पता लग गया। और सबसे फर्स्ट फीचर्स जो apple iOS 17.5 में आया है फटाफट दिखा देता हूँ। सेटिंग में जाओगे, सेटिंग में जाने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करो और यहाँ पर देखो वॉलपेपर, वॉलपेपर में जैसे ही आओगे यहाँ पर देखो ऐड न्यू वॉलपेपर, यहाँ पर आओगे ना तो यहाँ पर देखो बहुत सारे वॉलपेपर जो है यहाँ पर आपको जो है अपडेट देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही मुझे खास लगा। जहां पर है प्राइड, प्राइड का ऑप्शन देखो, ये जितने सारे वॉलपेपर है ये मुझे काफी ज्यादा पसंद आया। तो यहाँ पर जो है आप कलर चेंज कर सकते हो, ठीक है, कोई भी अपने अकॉर्डिंग कलर चेंज कर सकते हो, जो मुझे काफी ज्यादा पसंद आता है मेरे भाई लोग, जो बहुत ही एक दमदार लुक देता है। तो मैं रख लेता हूँ, चलो इस वाले को, फर्स्ट वाले को देख लेता हूँ। और जैसे ही मैंने ऐड करता हूँ ना तो यहाँ पर देखो सेट एस वॉलपेपर पेयर, तो चलिए सेट एस वॉलपेपर पेयर किया। तो जैसे मान के चलो मैं इसको लॉक स्क्रीन करूंगा तो यहाँ पर देखो लॉक स्क्रीन करूंगा तो लॉक जैसे ही अनलॉक करूंगा तो कुछ इस तरीके से एनिमेशन देता है। तो मेरे भाई लोग जैसे ये वॉलपेपर मैंने किया तो मेरे भाई लोग यहाँ पर देखो एक हाथ से करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है, फिर भी मैं दिखा देता हूँ। जैसे ये वॉलपेपर का खासियत क्या है देखो, जैसे ही मैं लॉक स्क्रीन करता हूँ यहाँ पर देखो लॉक हो गया, पूरी तरीके से लॉक हो गया। अब मैं इसको अनलॉक करूंगा तो कुछ अलग ही एनिमेशन यहाँ पर दिख रहा है, देख सकते हो मेरे भाई लोग।
जैसे यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करता हूँ या मूव करता हूँ, कुछ भी करता हूँ, उस हिसाब से ये करता है। तो मेरे भाई यहाँ पर एप्पल ने दूसरा बिगेस्ट अपडेट ला दिया है, find my device biggest update security के तौर पर। जैसे कि आप लोगों ने जब आपके एप्पल आईफोन एप्पल केयर में रिपेयर करने के लिए या कोई भी हो रिजेक्ट रिस्टोर करने के लिए भेजते हो, तब आपको स्टोर वाले बोलते हैं कि भाई तो प्लीज़ इसको जो है फाइंड माई डिवाइस जो है ऑफ कर दीजिए। और आज से ये चिंता बिल्कुल ख़त्म, आप अपने बेझिझक find my device without off किए आप अपने एप्पल डिवाइस को रिपेयर करने के लिए भेज सकते हो। ये सबसे खास फीचर्स मुझे लगा। और यहाँ पर सबसे खास फीचर्स मुझे लगा ब्रॉडकास्ट के ऊपर। जैसे कि ब्रॉडकास्ट में अगर सर्च करता हूँ, ब्रॉडकास्ट के वेजिटिस पर कलर ऑटोमेटिकली चेंज होते दिखेगा, depend of your iPhone background theme, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग ये काम करेगा, जो कि बहुत अच्छा फीचर्स मुझे ये लगा। और बैटरी लाइफ की अगर बात कर लूँ तो मेरे भाई लोग बैटरी लाइफ में कुछ भी खास देखने को नहीं मिला। जैसे कि बैटरी पर आता हूँ और यहाँ पर battery percentage low power mode, ठीक है, ये ऑन करके रख देना, ठीक है, सबसे खास है। अगर आप चाहो तो कि इसको ऑफ ही कर सकते हो। बैटरी हेल्थ एंड चार्जिंग, तो ये मैक्सिमम कैपेसिटी हंड्रेड है, पीक परफॉर्मेंस कैपेबिलिटी, ठीक है, ये सब कुछ जो है पहले जैसा ठीक ठाक है। मुझे ऐसा कोई मेजर यहाँ पर चेंजेस देखने को नहीं मिला, जो कि आप लोग यहाँ पर जाके परसेंटेज वगैरह जाके इंडिविजुअल तरीके से आप लोग बैटरी लेवल कितने टाइम पर कितना चार्ज, कौन से फंक्शन कितना कुछ लिया है, सारा कुछ ये वगैरह देख सकते हो। और एप्पल के लिए यहाँ पर एप्पल बिगेस्ट सिक्योरिटी अपडेट यहाँ पर लॉन्च कर दिया है, जहाँ पर एप्पल ने खुद भी कहा कि tracking notification, cross platform tracking detection delivers notification to users if a compatible Bluetooth tracker they do not own is moving with them regardless of what operating system the device is paired with। यानी एप्पल का मतलब एप्पल एयरपॉड्स ये वगैरह आप जब कार पे जाते हो, आपके कार से अगर आपके एप्पल के ब्लूटूथ डिवाइस से कोई ब्लूटूथ से कोई भी डिवाइसेस कनेक्टेड है या आपका जो भी एयरपॉड्स कनेक्टेड रहेगा ये तो अलग बात है, लेकिन कोई भी एंड्रॉयड डिवाइसेस या कोई भी और कोई भी आपके दोस्त, कोई भी family part of the members के आपके डिवाइस को कनेक्ट करने की कोशिश करे या आपके ब्लूटूथ को कनेक्ट करने की कोशिश करे या कोई भी हो आपके विदाउट जानकारी के बिना आपके डिवाइस को छेड़छाड़ी करने की कोशिश करे आपके ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के द्वारा, तो उसका नोटिफिकेशन आपको ये एप्पल जो है अपने देता रहेगा। यहाँ पर जैसे स्क्रॉल डाउन करोगे तो नोटिफिकेशन आपको दिख जाएगा, तो उस हिसाब से आप नोटिफिकेशन के ऊपर क्लिक करके देख सकते हो कौन सी डिवाइस आपको किस तरीके से कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा है या क्या कुछ आपके डिवाइस से अगर छेड़छाड़ी कर रहा है। ये एप्पल ने मेरे अकॉर्डिंग बहुत ही बिगेस्ट अपडेट जो है यहाँ पर ला दिया है। तो इसी के चलते हुए यहाँ पर जो है एप्पल ने जो है जैसे कि पहले अपडेट के तहत बोला कि इसके पहले अपडेट में मैंने आप लोगों को ये बताया था, आप लोगों ने अगर ध्यान दिए तो सुने हैं, अगर विदाउट स्किप करके ये वीडियो को देखे हैं तो आप लोगों ने ध्यान दिया कि इसके पहले जो अपडेट एप्पल ने दिया था वहां पर यही था कि थर्ड पार्टी ऐप इंस्टॉल्ड आप कर सकते हो। तो ये जो है ऑनलाइन ब्राउजर में जैसे हम लोग ऐप स्टोर खोलते हैं ना, ये ऐप स्टोर जो है अब ऑनलाइन ब्राउजर, जैसे कि प्ले स्टोर में हम लोग गूगल में कोई किसी का बार कोई एप्लीकेशन सर्च करते हैं तो डायरेक्टली प्ले स्टोर में ले जाया जाता है या ब्राउजर में ओपन हो जाता है। उस तरीके से ब्राउजर में ऐप स्टोर जो है ओपन होगा और वहां से ही आप कोई भी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। विद थर्ड पार्टी एप्लीकेशन भी आप डाउनलोड कर सकते हो। हालांकि ये इंडिया के लिए नहीं है, ये यूके या बाहर के कंट्री के लिए अभी तक चले आए हैं। और खास करके एप्पल पे, जैसे हम लोग फोन पे, गूगल पे ऐसे कुछ यूज करते हैं, एप्पल पे भी लॉन्च हो चुका है, जो कि बाहर के कंट्री के लिए, हमारे कंट्री के लिए अभी तक फिलहाल नहीं आए। जैसे कि एप्पल ने ये लॉन्च कर दिया तो हमारे कंट्री के लिए भी एक दिन ना एक दिन ये जरूर आ जाएगा। आई थिंक नेक्स्ट अपडेट में क्यों ना आ जाए, या उसके नेक्स्ट अपडेट में, या दो तीन नेक्स्ट अपडेट में, ठीक है। तो हालांकि ये सब कुछ मद्देनजर रखते हैं, all about performance is not a good, only awesome, very good, very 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 good. तो ये अपडेट आप लोगों को करना चाहिए कि नहीं? तो भाई जी हाँ दोस्तों, ये अपडेट आंख बंद करके बिल्कुल कर लो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, थोड़ा बहुत स्टोरेज जो है ज्यादा ले लिया सिस्टम डाटा के अकॉर्डिंग, ठीक है, लेकिन मेरे ओपिनियन के हिसाब से आपको ये अपडेट करना चाहिए, क्योंकि एप्पल माना जाता है सिक्योरिटी प्रोटेक्शन के लिए, तो उसमें बहुत ज्यादा फीचर्स और सिक्योरिटी का बात अगर बोलूँ तो बहुत कुछ जो है एप्पल यहाँ पर चेंजेस किया है, तो अपडेट तो भाई आपको कर लेना चाहिए, ठीक है। तो जरूर से जरूर अपडेट कर लीजिए। फिलहाल आज के इस ट्यूटोरियल इतना तक ही है। अगर इस ट्यूटोरियल को लेकर आप लोगों के मन में कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिख दीजिएगा। वीडियो को पसंद आने पर एक लाइक कर दीजिए, वीडियो को नीचे कमेंट्स कीजिए, इस वीडियो को झाड़ फाड़ के शेयर कर दीजिए अपने दोस्त और फैमिली मेंबर्स तक, ताकि उन लोगों को अच्छे से अच्छा मदद मिल जाए। और मेरा फायदा ये है कि तो भाई एक कंटेंट के जरिए वीडियो बनाने में गाइस बहुत ज्यादा मेहनत लगता है, मेरा मेहनत का फल मिल जाए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टा फेसबुक का लिंक है, कोई भी टेक्निकल रिलेटेड इशू को रिजॉल्व करना चाहते हो या उसके ऊपर ट्यूटोरियल देखना चाहते हो तो मुझको फॉलो करके कृपया मैसेज कर दीजिएगा। तो फिर मिलते कल और एक धुआंधार कंटेंट लेकर के, तब तक के लिए अच्छे से रहेगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, bye bye, take care, see you soon.